दोस्तों आपने 2009 में आई फिल्म Wanted तो देखी होगी जिसमें हमारे सल्लू मिया मुख्य करदार में नजर आये थे उनके साथ-साथ फिल्म में इनकी प्रेमी का जानवी का करदार को निभाने वाली अभिनित्री को भी दर्शकों ने खोब प्यार दिया जो अपनी जिन्दगी में इतनी परिशानिया होने के बावजू सल्मान बने राधे की बुरी आदतों को सुधारने का हर संभो प्रयास करती है और हर बार नाकाम रहती है लेकिन इस फिल्म में जानवी का करदार निभाने वाली ये अभिनित्री आज कहां है क्या करती है कैसी दिखती है अगर आप भी ये बात जानना चाहते है ना तो वीडियो के end तक मने रहे ना और साथ ही इस फिल्म के लिए वीडियो को लाइक तो कर दो Wanted फिल्म में जानवी का करदार निभाने वाले अभनित्री का असली नाम आईशा टकिया है जिनका जन्द 10 अप्रेल 1985 को मुंबई में हुआ और शुरुवाती पढ़ाई सेंट आंथनी गर्ल हाई स्कूल से हुई बाद में मुंबई उनिवस्टी से ग्रिजिशुन किया अग इनके अच्छे प्रदेशन को देखकर कई और निर्माता निर्देशक प्रभावित हो गए और इनके आगे फिल्मों की लाइन लगी जिसमें दिल मांगी मोर, सूचा ना था, शादी नमबर वन, संडे, डूर जैसी फिल्मी शामिल है इन सबी फिल्मों में काम करने के बाद इन्होंने सलमान खान के साथ फिल्म वांटेड में लीड रोल करने का मौका हसल कर लिया इस फिल्म के बाद ये और ज़्यदा फेमस हो गई इस फिल्म के बाद इन्हें फिल्में ज़्यदा मिलने की बजाए बंद हो गई इनका करियर मंदी में चला गया इसलिए इन्होंने अपने करियर को विराम दे दिया और इन्हें आखरी बार 2011 की फिल्म मोड में देखा गया इस फिल्म के बाद ये किसी फिल्म में नहीं देखी और फिल्मी दुनिया से दूरी बना ली फिल्मी दुनिया से ये दूरी बनाने के बाद इन्होंने अपने लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड फरहान आजमी से शादी कर ली जो कि इनके धर्म से बिल्गूर अलग थे फिर भी इन्होंने धर्म की दिवारे तोड़ कर शादी की और शादी के बाद एक प्यारे से बेटे को जन दिया आपको बता दे इन्हें इंडस्ट्री से दूरी बनाये हुए 9 साल हो गए और इन बीते 9 सालों में काफी बदल गई है आज ये 33 साल की हो गई है इन्होंने अपने लुक्स में बदलाव लाने के लिए फुलर लेप जोलाइन आईब्रो और फॉर हेड की सरजरी करवाई थी जिसके बाद ये काफी बदली इसे नजरा रही है हाल ही में जब इन्हें अपने पती और बेटे के साथ एक फंक्शन में देखा गया तो इन्हें देखकर सभी चौंग गए आपको बता दे इन्हों अभी तक अपने अभने करियर को विराम दे रखा है और अपने निजी जीन में काफी वियस्त है अब इनका बॉलिवड में आने का को इरादा नहीं है तो दोस्तों आपको इनका बदला और रूप कैसा लगा अपनी राय कॉमेंट में दे दो और ब झाल झाल